आगे देखते हैं हमें किस टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे। आ, मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। देखिए ये कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जहाँ पे अब मुझे किसी चीज़ को सब्स्टिट्यूट करना है, उसका डेरिवेटिव यहाँ मुझे मिलना चाहिए, ठीक है ना। अब पीछे इसके पहले जो हमने लास्ट क्लास में जो फॉर्म समझा था वो था एफ एक्स पावर एन, ठीक है ना, और एफ डैश एक्स, ये समझा था। यहाँ पे आपको क्या होगा, आपको एफ एक्स पावर एन हो सकता है ना मिले, लेकिन कोई एक फंक्शन ऐसा मिलेगा जहां पे मैं कुछ सब्स्टिट्यूट करूं उसका डेरिवेटिव मुझे जरूर मिल जाएगा, लाइक एफ जी एक्स ऐसा कुछ मिलेगा और आपको जी डैश एक्स मिलेगा, ठीक है ना। अब मुझे करना क्या है, इस जी एक्स को टी पुट करना है तो ये g dash x d x जो है डी टी हो जाएगा। अब इस एफ का क्या करें, ठीक है ना, अब इस एफ का क्या किया जाए, तो ये जो एफ टी है इसको फिर मुझे फर्दर सॉल्व करने पड़ेगा, है ना, इसमें मुझे देखना पड़ेगा कौन सा फॉर्मूला लग रहा है। तो यहाँ पे देखिए क्या किया हमने, cos root x upon root x. Now ये जो रूट एक्स है तो इसको अगर मैं टी पुट करता हूं, ठीक है ना, हमेशा मुझे ऐसी चीज को पुट करना है जिसका डेरिवेटिव यहाँ पे मिल जाए। अब देखिए रूट एक्स का फॉर्मूला है one upon two root x. ये जब मैंने आपको डिफ्रेंसिएशन पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था रूट एक्स का ऐसे तो स्टैंडर्ड फॉर्मूले की लिस्ट में नहीं है, लेकिन हम एक फॉर्मूला ये बना के रखते हैं क्योंकि हमें काम बहुत आता है, डिफ्रेंसिएशन में भी इंटीग्रेशन में भी बार बार यूज होता है। तो रूट एक्स हो गया one upon two root x d x is equal to d t. अब मुझे सिर्फ डी एक्स और रूट एक्स चाहिए, दैट मीन्स इस टू को मैं शिफ्ट कर देता हूं। अब देखिए यहाँ पे टू डिवाइड हो रहा था तो यहाँ पे टू मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो देखने वाली बात है ये रूट एक्स और डी एक्स, ठीक है ना, ये नीचे था ये ऊपर था, नीचे और ऊपर मिलके क्या बन रहे हैं टू डी टी। तो ये जो मेरा इंटीग्रल है क्या बन रहा है, cos, cos of root x को मैंने क्या पुट किया हुआ है टी। तो यहाँ पे देखिए मुझे अकेला टी नहीं मिला लेकिन टी के साथ मुझे कॉस भी मिल गया, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये टू को हम बाहर ले लेंगे। अब कॉस का इंटीग्रल क्या होता है, साइन टी प्लस सी तो हमें लिखना ही है। टी मैंने किसको पुट किया था, रूट एक्स को, तो मुझे फाइनल आंसर क्या मिल गया, sine root x plus c, ठीक है ना। और साथ में ये जो टू था उस टू को हम लिख लेंगे, ठीक है ना। तो ये आपको समझ में आ गया। यहीं पे देखिए दूसरा क्वेश्चन, अब देखिए ये भी वही क्वेश्चन है, बस फंक्शन चेंज हो गया है। मैं क्या करूंगा, इस रूट एक्स को टी पुट करता हूं, तो one upon two root x d x बन जाता है डी टी, यानी कि one upon root x d x बन जाएगा टू डी टी। तो ये क्वेश्चन कन्वर्ट हो जाएगा, इंटीग्रेट टू को हम बाहर लिख लेते हैं, डी टी को यहाँ लिख लेते हैं, मतलब ये रूट एक्स और डी एक्स मिलके बन गए डी टी। मेरे पास सेकेंड स्क्वायर रूट एक्स को हमने टी बना दिया। अब देखिए इसका फॉर्मूला क्या है, टेन, ये हो जाएगा two tan not x but t, two tan t and a plus c. ठीक है, अब क्या करेंगे, टी की वैल्यू पुट कर देंगे, तो ये हो जाएगा two tan root of x plus c and that is my answer. ठीक है, इतना समझ में आया। आगे देखिए, आपको क्वेश्चन दिया हुआ है। अब देखिए जितने भी क्वेश्चन है देखने में बड़े कॉम्प्लिकेटेड लग रहे हैं, लेकिन है नहीं। अब मुझे क्लियरली यहाँ पे दिख रहा है tan इनवर्स x का जो डेरिवेटिव है one upon one plus x square है। तो मैं क्या करता हूँ, इस tan इनवर्स x को टी पुट करता हूँ। आपको इसमें सिर्फ ये करना है कि एक फंक्शन ढूंढना है और उसका डेरिवेटिव ढूंढना है, बस दैट्स इट। उसके बाद ये क्वेश्चन बड़ी इजीली सॉल्व हो जाएगा। tan इनवर्स को टी पुट किया, इसका डेरिवेटिव है one upon one plus x square. Tan inverse x का derivative one upon one plus x square. क्योंकि मैंने यहाँ पे with respect to x differentiate किया है, मुझे क्या लगाना है, डी एक्स। यहाँ पे क्या आ जाएगा, डी टी। ठीक है ना, इतना समझ में आ गया। अब ये जो नीचे वन प्लस एक्स स्क्वायर है और ये जो डी एक्स है, ये मिलके क्या बन गया, डी टी बन गया। और इस tan इनवर्स x को हमने क्या पुट किया था, टी पुट किया था। इस tan इनवर्स के बाहर क्या था, साइन था। तो ये हो गया sine t d t. Sine t d t formula क्या हो जाएगा, negative cos t plus c which is negative cos. अब टी मैंने किसको पुट किया था, tan इनवर्स x को, ठीक है ना।
तो हो जाएगा negative cos tan inverse x plus c, ठीक है ना। इतना समझ में आ गया। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपको ये मिल गया। देखिए मुझे करना क्या है, एक फंक्शन ढूंढना है और उसका डेरिवेटिव यहाँ पे ढूंढना है। क्लियरली ये जो tan इनवर्स x है फंक्शन दिख रहा है और उसका derivative one upon one plus x square दिख रहा है, लेकिन इस tan इनवर्स के साथ m लगा हुआ है और m क्या है यहाँ पे, ऑब्वियसली अ कांस्टेंट। तो आपको मैंने बताया कि जब भी किसी फंक्शन के साथ कांस्टेंट मिलता है हम सब्स्टिट्यूशन में उसको भी साथ में ले सकते हैं। तो I will do what I will do, m tan inverse x is equal to t put कर देता हूँ। क्या बन जाएगा ये, m एज इट इज रह जाएगा, tan इनवर्स का derivative one upon one plus x square with a dx and this becomes dt। But I don't want this m, मुझे ये m यहाँ पे नहीं चाहिए, तो मैं इसको क्या करूंगा, नीचे लिख लूंगा, ठीक। तो अब देखिए one upon one plus x square और ये dx, ये दोनों मिलके क्या बन गए, dt अपॉन m बन गए। इस न्यूमरेटर में मैंने इस m tan इनवर्स x को क्या पुट किया था, t, लेकिन ये e की पावर में है तो ये e पावर t हो गया। अब e पावर x का integral e power x plus c होता है, तो इसको मैं लिख लूंगा वन अपॉन m, जो कि ये है e power t and a plus c। Now what is t, ये मेरा रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है ना, ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। यहां तक तो समझ में आया। अब आगे देखिए, आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, देखिए x क्यूब दिया है, sine of x power four दिया है। अब रूल क्या है, मुझे एक ऐसा फंक्शन ढूंढना है जिसका डेरिवेटिव भी यहाँ पे हो। अब मुझे क्लियरली दिख रहा है ये x पावर फोर यहाँ पे है और इस x पावर फोर का डेरिवेटिव होता है फोर एक्स क्यूब। हमेशा जो नंबर वाला पार्ट है उसको आप इग्नोर करेंगे, ठीक है ना। अगर मैं x फोर को इग्नोर करता हूं तो x क्यूब मुझे यहाँ मिल रहा है। तो मैं एक काम करता हूं, इस x पावर फोर को t पुट करता हूं, ठीक है, बात समझ में आ गई। इसका मतलब फोर एक्स क्यूब और साथ में dx हो जाएगा dt। अब मुझे सिर्फ x क्यूब और dx चाहिए तो इस फोर को मैं यहाँ नीचे लगा लेता हूँ, तो ये क्वेश्चन मेरा कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए x क्यूब और dx dt बन गए। ये हो गया sine of x power four को मैंने क्या पुट किया, t। Now sine t का इंटीग्रल ध्यान रखना minus cos t plus c, ठीक है। Now what is t, x power four हमने पुट किया था, ये हमारा रिजल्ट आ गया, ठीक है ना। अच्छा, इसमें एक और चीज क्या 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 किया था, ये डी टी अपॉन फोर था, यहाँ वन अपॉन फोर हमें लिखना था, यहाँ पे अपॉन फोर लिखना था, यहाँ पे अपॉन फोर लिखना था, दैट्स इट, ठीक है ना। ये समझ में आ गया। अब आगे देखिए, इसी में और वेरिएशन, मान लीजिए यहाँ x पावर फोर की बजाय मुझे x power four plus three या फिर let's say three x power four plus five ऐसा कुछ दिया होता, तो अब देखिए ये और कॉम्प्लिकेटेड देखने में ज़रूर लग रहा है लेकिन है नहीं, क्योंकि मैंने आपको बताया जब भी मुझे सिर्फ इस वेरिएबल वाले पोर्शन को देखना है, इसका डेरिवेटिव मुझे यहाँ मिल रहा है, साथ में अगर कोई कांस्टेंट ऐड हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, डिवाइड हो रहा है, उससे मुझे कोई परेशानी नहीं है, वो अपने आप हट जाता है। लेकिन हम सब्स्टिट्यूशन हम हमेशा क्या करेंगे, पूरे फंक्शन को करेंगे, यानी कि मुझे यहाँ पे भी three x power four plus five को टी पुट करना है, ठीक है। ये हो जाएगा थ्री एक्स पावर फोर हो जाएगा four x cube d x लिख लेंगे क्योंकि फाइव का डेरिवेटिव इज जीरो, यहाँ पे हम लिख लेंगे d t, four three ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व को हम उस तरफ ले जाते हैं, ये हो गया। अभी क्वेश्चन कन्वर्ट हो जाएगा वन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है ना, एक्स क्यूब डी एक्स, ये एक्स क्यूब और ये डी एक्स मिलके बन गए डी टी, साइन बच गया और ये three x square plus three x power four plus five को हमने क्या पुट किया था, टी पुट किया था, ये हो गया। क्या कर सकते हैं इसको, माइनस कॉस टी लिख लेंगे प्लस सी लिख लेंगे, ठीक है। इतने पोर्शन को हम लिख लेंगे minus cos t plus c, लेकिन ये वन अपॉन ट्वेल्व भी तो है साथ में, तो उसको मुझे यहाँ पे लगाना है। अब मैं सिर्फ टी की वैल्यू पुट कर दूंगा जो कि क्या है, three x power four plus five, ठीक है ना। ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। तो ये फॉर्म देखा बहुत इजी है, कोई मुश्किल नहीं है। अब देखिए हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन की कॉम्प्लेक्सिटी थोड़ी थोड़ी सी और बढ़ा देते हैं। आपको ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है ना। अब ये क्या हो गया, और थोड़ा सा ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड देखने में तो लग रहा है, लेकिन बन जाएगा। आपको बस रूल याद रखना है, मुझे एक फंक्शन ढूंढना है और उसका डेरिवेटिव ढूंढना है। कॉस का साइन नहीं मिल रहा। अब देखिए अगर मैं इस ई रूट एक्स को सॉल्व करके देखता हूं तो ई रूट एक्स का, ई पावर रूट एक्स का डेरिवेटिव क्या होना चाहिए? हम्म, तो ई सबसे पहले तो ई एज इट इज होता है, मतलब ई रूट एक्स तो मुझे मिलेगा ही, ई का काम खत्म है ना। डायरेक्टली हम चेन रूल अप्लाई कर लेते हैं। रूट एक्स को जब हम सॉल्व करेंगे, रूट एक्स का डेरिवेटिव होता है one upon two root x, ठीक है। तो मुझे e power root x upon root x मिल रहा है। इस टू से मुझे कोई परेशानी नहीं है क्योंकि वो एक कांस्टेंट नंबर है। तो मुझे ई पावर रूट एक्स और रूट एक्स ये मुझे मिल रहा है अगर मैं इसको टी पुट करता हूँ, ठीक है ना। तो हमने क्या किया, इस ई पावर रूट एक्स को टी पुट कर देते हैं, ई पावर रूट एक्स को टी पुट करते हैं, तो ई पावर रूट एक्स का डेरिवेटिव ये मिल गया, साथ में हम डी एक्स लगा लेते हैं, is equal to D T लिख लेते हैं। लेकिन ये जो नीचे टू है मेरे पास, मुझे ये नहीं चाहिए, तो मैं इस टू को ऊपर यहाँ पे ले आता हूँ, टू डी टी। अब देखिए क्वेश्चन कैसे कन्वर्ट हो गया, ये ई पावर रूट एक्स और अपॉन रूट एक्स और साथ में ये डी एक्स, ठीक है ना। ये तीन चीजें मिलके क्या बन रही हैं, टू डी टी बन रही हैं। टू को मैंने बाहर लिख लिया इंटीग्रेशन सिंबल के और डी टी को मैंने अंदर लिख लिया, ठीक है। ये तीन चीजें हो गई, कॉस बच गया, ई पावर रूट एक्स को मैंने ऑलरेडी टी पुट किया हुआ है। अब कॉस का इंटीग्रल क्या होता है, sine two sine t plus c, ठीक है ना। अब टी हमने क्या पुट किया था, ये हमारा रिजल्ट आ गया, ठीक है ना। तो ये कोई बहुत मुश्किल नहीं था। इसी में देखिए क्वेश्चन को और थोड़ा सा घुमा के देते हैं कई बार, आपको और एग्जाम्पल मैं बता देता हूं। आपको अब देखिए ये क्वेश्चन घुमा फिरा के दे दिया, क्या किया जाए। तो मुझे यहाँ पे देखिए ये फंक्शन के अंदर फंक्शन है, ये तो सिंपल फंक्शन है। तो आपको मैंने जो जनरल फॉर्म बताया था क्या था, f of g of x and g dash x, ठीक है ना। मतलब मुझे फंक्शन ऑफ फंक्शन मिलेगा, एक फंक्शन मिलेगा और उसका भी फंक्शन मिलेगा, लेकिन जो अंदर फंक्शन होगा उसका डेरिवेटिव मुझे मिलेगा। तो मैं पहला जो गेस या पहली जो ट्राई करूंगा यहाँ पे वो ये कि साइन स्क्वायर के अंदर जो एक्स ई एक्स है, ठीक है ना, इसको मैं पहले इसको ट्राई करता हूं कि इसको टी पुट करने से क्या कोई बात बन रही है, है ना। तो आपने समझा कि मैंने कैसे यहाँ पे गेस किया, फंक्शन के अंदर फंक्शन है तो ऑब्वियसली मैं पहले इसको पुट करके देखता हूँ क्या बात, मतलब क्या मुझे रिजल्ट मिलता है। अब देखिए प्रोडक्ट रूल लगेगा तो हम ओरली कर सकते हैं a into derivative of b यानी कि e x, e x into derivative of x यानी कि वन, ठीक है, ये मुझे मिल गया। क्या ये न्यूमरेटर के बराबर है? बिल्कुल है। देखिए ई एक्स अगर हम यहाँ कॉमन लेते हैं तो यहाँ पे मैंने देखा कि अगर मैंने इसको टी पुट किया तो ये न्यूमरेटर पूरा क्या बन रहा है, dt बन रहा है। तो ये क्वेश्चन कन्वर्ट हो गया, ये x plus one e x और डी एक्स ये सारा मिलके क्या बन गया, dt। डिनोमिनेटर में साइन स्क्वायर है मेरे पास और ये x ई एक्स को मैंने क्या पुट किया, टी पुट किया। अब वन अपॉन साइन स्क्वायर तो कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन वन अपॉन साइन को हम क्या लिख सकते हैं, कोसेक, सॉरी यहाँ पे टी लिखना था मुझे, ठीक है। तो आपने देखा कि ये क्वेश्चन जो है बस थोड़ा सा ट्विस्ट करके दिया हुआ था। अब कोसेक स्क्वायर मुझे मालूम है, है ना, फॉर्मूला तो मालूम ही है, minus of cot. Now what is t, ये हमारा रिजल्ट आ गया, ठीक है, यहां तक समझ में आया। आगे देखिए, आपको क्वेश्चन बोला है ठीक है ना, ये क्वेश्चन है। अब ये तो है सिंपल सा क्वेश्चन, ठीक है ना, क्योंकि इसको मैं अगर t पुट करता हूं, देखिए फंक्शन के अंदर फंक्शन मुझे यही मिल रहा है, तो मैं two e minus x minus five is equal to t अगर पुट करता हूं तो देखिए two as it is e power minus x minus x ही रहेगा, लेकिन क्योंकि माइनस एक्स है, माइनस एक्स को जब डिफ्रेंशिएट करेंगे मुझे एक माइनस साइन मिलेगा, ठीक है। dx लगा लेंगे, dt लगा लेंगे। अब जल्दी जल्दी करें तो चलेगा, इंटीग्रेशन काफी हद तक आप कर चुके हैं। Now I just want e minus x and dx, तो मैं इस माइनस टू को शिफ्ट कर देता हूं, तो ये क्वेश्चन कन्वर्ट होके मुझे मिल जाएगा। देखिए e माइनस एक्स और dx क्या बन गया, dt upon minus two. तो माइनस टू को मैंने बाहर ले आया, dt को अंदर रख दिया, cosec स्क्वायर, और इस पूरे को मैंने क्या पुट किया था, t पुट किया था।
अब देखिए कोसेक स्क्वायर टी का इंटीग्रल होता है माइनस कॉट टी, तो ये बन जाएगा minus minus half cot t plus c, है ना, जिसको हम लिख लेंगे प्लस माइनस माइनस होता है प्लस हाफ कॉट टी, है ना, और टी की वैल्यू पुट कर देंगे जो कि हो जाएगा two e power minus x minus five plus c. तो हमारा आंसर आ गया half cot two e power minus x minus five plus c. ठीक है, इतना समझ में आया।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको बोला five power x plus tan inverse x, ठीक है ना, कॉम्प्लेक्स सा क्वेश्चन दिया हुआ है। आपको बोला है x square plus two x square plus one d x, ठीक है। बहुत अजीब सा क्वेश्चन लग रहा है ये देखने में, लेकिन है नहीं, ठीक है। आपको करना क्या है, फंक्शन ऑफ फंक्शन, देखिए ये फाइव की पावर में है, ठीक है, तो फाइव की पावर में फंक्शन है। पहले हम कोशिश करते हैं इस पावर में जो फंक्शन है ना इसको हटाने की कोशिश करते हैं, तो इसको सब्सटीट्यूट करके देखते हैं क्या बनता है। अगर मैं इसको t पुट करता हूँ, x का डेरिवेटिव वन हो जाएगा, tan इनवर्स का derivative one upon one plus x square, इस पूरे के बाहर मैं लिख लूंगा dx, ये क्या बन जाएगा dt। इतना समझ में आ गया। अब देखिए ये और वो टैली नहीं कर रहा है, लेकिन करेगा, आप इसको सॉल्व कीजिए, ठीक है। One plus x square into one, अब देखिए one plus x square plus one यानी कि ये टू प्लस एक्स स्क्वायर या एक्स स्क्वायर प्लस टू हो गया, ठीक है। नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन हम लिख सकते हैं, ये डी एक्स हो गया is equal to D T हो गया। अब देखिए ये सारा पोर्शन क्या बन गया, डी टी बन गया, है ना, हो गया ना सिंपल। तो मैं इसको हटा देता हूं, तो इतना पोर्शन क्या बन गया, डी टी, और इसको हम लिख लेंगे फाइव पावर, ये पूरा क्या हो गया, इसको हमने टी पुट किया था, फाइव पावर टी। अब मुझे मालूम है integration of a power x formula क्या है, यही है, तो हम इसको लिख लेंगे five power t upon log of five plus c. Now t, t जो भी है मैं उसकी वैल्यू वापस पुट कर दूंगा and I will have my answer, ठीक है ना। तो टी मैंने कितना पुट किया था, ये मेरा रिजल्ट आ गया, ठीक है, क्लियर है ये।